यह तस्वीर हैं कठी वाड़ा परिछेतर के नक्टी बीट कर्माग 186 की जहां तीन सागवान के पेड़ कटे पड़े हैं जानकारी अनुसार रहिवार रात्री को कट्टे वड़ा आमकुट मार्ग पर रोड से करीब 100 मिटर दूरी पर जंगल में अग्यातो द्वारा किमती तीन सागवान के पेड़ आरे से काटे गए हैं जानकारी मिलने पर वण वबाग कामला मोके पर पहुचा तथा इस्तेती का जाईजा लेकर विभागी कारवे करते हुए अग्यात आरोपी किला प्रकर दर्ज किया मामले को लेकर साहय कर्मचारी वण वण वबाग के अधिकारी ने क्या कहा सुनिये अच्छली ये नक्टी बीट के अंतरकत 186 कंपार्टमेंट है जिसमें अग्यात आरोपियो द्वारा ये तीन प्रक्ष काटे गए इसकी सुचना हमें प्राप्त हुई मुख्ष द्वारा हमें सुचना प्राप्त हुई उसके पशद हमारा बीटगार्ड और समन्द परच्छे सायक सभी लोगों के सल पर पहुंचे उसकी नापजोग की और नापजोग करने के बाद उसकी मार्किंग करने के बाद लगडी को परवन कराय जा रहा है डिपो में यह कल रात की कितने वज़े सर अपको सुचना में इस बात की यह सुचना लगबग हमको मिली एक डेड़ बजे और एक डेड़ बजे के बाद फिर उन लोगों ने वहां जा के देखा और फिर तपतीस करने के बाद उन्होंने मौका इस्तिती पर जो भी कारवाही कानूनी क करनी थी वो करीब विदिक रूप से तीन पेड़ कटे हैं याने कि मही छोड़ गया तो एक आदतन अपरादी है या जान बूचकर नुक्सान क्या है यह अभी केस खुलेगा पर्चेस सहाय की जांच में अभी तो अज्याद प्रक्रण दर्ज है विसके बाद पर्चेस सहा जबाएगा कि कौन हो सकता है कि सथिंदर सीन कितने सागवान के पेड़ नक्ति बेट में आपको सर चैसे पता चलना के जंगल में तीन सागवान के पेड़ करते सरर हम रात्री घस्ती में उद्डर मर्गात तरफ थे और हमारे जो निश्क्यसर मिग दूओर हमको क्चाटे दिखें ग्रामेडों कि इसमें कितने होगी लगबा के कनूम ग्रामेडों की पिछर्चा है कि सागवान के ये किमती पीड़ काटने काम अगर तसक्रों का है तो फिर वो इसे ले क्यों नहीं गए आखिर पेड़ काटने के पिछे मकसद क्या था क्या जिनको इनकी सुरक्षा की जिम्मेदार दी गई वही ने उजाडने में लगे हैं हलाकि यह सब बन विभाग के जाज का भी सही है कि इनके पिछे कौन जिम्मेद पिकार है और उनका मकसद क्या था इसी पिकार की खबरों के लिए बने रही है सीबी लाइव के लिए कट्के वाड़ा से गोपल राठोड की रिपोर्ट झाल